पिछले वीडियो में हमारे मेहमान के बारे में आपको बताए थे। अब हम डिस्कशन करने वाले मेड एजेंसी बिजनेस के बारे में one to one question and answer discussion. तो आइए सर से पूछते हैं। सर, आपका क्या पहला सवाल है?
मैं ये जानना चाह रहा था कि आपने आपका वीडियो नंबर वन में सुझाव दिया था कि जैसे हम कोई गांव को बिलोंग करते हैं तो वहाँ से बाइयाँ बुला करके हम कोई एक जगह हायर करके वहाँ रखें और उनको यहाँ पे काम पे लगाएं, तो इसका स्कोप बहुत है, डिमांड बहुत है। सप्लाई की कमी हो सकती है लेकिन डिमांड की कमी नहीं है। बम्बई जैसे शहर में हर घर में काम करने वाले हस्बैंड वाइफ दोनों काम करते हैं, तो उनके घर में कभी झाड़ू पोछे के लिए, तो खाना बनाने के लिए, तो कपड़े धोने के लिए, तो कोई ना कोई काम का ज़रूरत रहता ही है यहाँ पे। और मेरा भी प्रैक्टिकल अनुभव है कि ए, मेरे भी घर में दो बाइयाँ समय समय पर काम के लिए आती रहती हैं, तो मुझे इस बिज़नेस में थोड़ा स्कोप लगा तो मैं ये करना चाह रहा था। तो मेरा सबसे पहले क्वेश्चन ये है कि जैसे मान लो मैं पाँच बाई या छः बाई या दस बाई मेरे गांव से नेटिव प्लेस से बुला के एक रूम हायर करके मैंने रख लिया, लेकिन जैसे कभी कभी क्या होता है कि कोई बाई छुट्टा काम पे जाती है, फुल टाइम उनको जॉब नहीं मिला है, कभी पोछा बुहारी करने गई, फिर दूसरे घर में झाड़ू बर्तन मांजने के लिए गई, कोई में क्या करने के लिए गई, तो थोड़ा थोड़ा समय उनके बीच में दो दो तीन तीन घंटा उनको पास स्पेयर रहता है। या कभी कोई किसी के काम वाली काम जिनके काम करने के लिए जाते हैं वो दो दिन पाँच दिन बाहर चले गए तो वो पाँच दिन के लिए क्या काम करे, तो कोई ऐसा साथ में कि उनका जो स्पेयर टाइम है या उनका जो छुट्टी का दिन है तो उसको भी हम यूज में कर सकें कि उनका भी टाइम निकल जाए और हमको भी कोई और एक्स्ट्रा अर्निंग उनके स्पेयर टाइम से हो जाए, ताकि हमको बराबर से हम अर्न कर सकें। तो उसके बारे में हम जानना चाह रहे थे कि उनका स्पेयर टाइम को हम और साथ में कोई ये काम करके इसमें यूज कर सकें, उसके बारे में हम आपसे मार्गदर्शन लेना चाह रहे थे।
ठीक है, तो मैं अभी शॉर्ट में समराइज करना चाहता हूँ। सर ने हमारा पहले का वीडियो देखा जिसमें हमने ये भी बताए थे कि आज डिमांड जो है वो ज़्यादा है काम वाली बाई का मुंबई जैसे शहर में, और सप्लाई कम है, जो बात सच है। तो सर जो है वो ये बोलना चाहते हैं कि अगर वो गांव से कुछ लोगों को बुलाते, कुछ बाई को बुलाते जो मुंबई में काम करना चाहे, तो वो उस पर उनको थोड़ा सा चर्चा चाहिए, मतलब इस पर एडवाइस चाहिए। और दूसरी बात ये भी थी कि मुंबई में अगर वो बुलाते हैं तो हो सकता है कि उनको फुल टाइम काम नहीं मिले, तो उनको कैसे पूरी तरीके से यूटिलाइज किया जाए।
सही बात।
तो अब सबसे पहली तो बात ये है कि अगर आप बाइक के बिजनेस में जाना चाहते हो तो सबसे पहले ना आप गांव से बुला के रूम लेके खर्चा करना समझदारी नहीं है। आप सबसे पहले जो आपके आसपास की बाई है, जो अक्सर ये अनपढ़ रहते हैं, इनको कुछ नहीं पता है अक्सर, ठीक है, तो आप उनका एक डेटाबेस बनाओ, ठीक है, कि हाँ मेरे पास में सौ बाई का नंबर जमा हो गया है, ठीक है। उसके बाद डेटाबेस बनाने के बाद आपको खर्च करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा गूगल पे, और दूसरे एडवर्टाइजिंग माध्यम पे, कभी न्यूज़पेपर वाला जो आपके इलाके में आता है उसके अंदर पैम्पलेट बांटो, ठीक है। एक कंपनी का आपको नाम बनाना है, जैसे आपने बना दिया आ, समझो आ, श्री लक्ष्मी बाई सर्विसेज, ठीक है। अब आ, उसके बाद आपको लोगों को बताना है, तो आपके पास ये जो डेटाबेस जमा हुआ है ये आपके इलाके की ही बाइक है। समझो आप मुंबई में अगर परेल में रहते हो तो परेल में आप जा रहे हो, आपके आसपास की बाइक का डेटाबेस आप जमा करोगे, ठीक है। तो आपको ग्राहक भी वहाँ के ही चाहिए, ठीक है। तो आप न्यूज़पेपर एडवर्टाइजिंग के माध्यम से या आप जो है एक कोई प्रोमिनेंट प्रोमिनेंट प्लेस पे आप जो बस स्टैंड है उधर एक होल्डिंग लगा के आप एडवर्टाइजिंग कर सकते हो कि आप बाइक सप्लाई कर रहे हो, ठीक है। आपको फ़िलहाल किसी को परमानेंट हायर करने का ज़रूरत नहीं है, आपको फ़िलहाल सिर्फ कमीशन लेना है, ठीक है। तो आपके पास क्या होगा, बहुत सारे कस्टमर्स फ़ोन करेंगे और हो सकता है बाई भी फ़ोन करे कि साहब हमको नौकरी चाहिए। तो आप पहले डेटाबेस बना लो, ठीक है, कि भाई आपके पास हज़ार बाई का नंबर भी होना चाहिए और हज़ार दो हज़ार लोगों का भी नंबर होना चाहिए, ठीक है।
हाँ हाँ,
फिर आपको ये फील्ड में आप आ गए, आपको समझ में आ गया। अब आप जब बाई को जगह लेके बुलाओगे तो आपको उनको बुलाने से पहले ही उनके लिए नौकरी देख के रखनी है। जैसे आपको लोग बोलेंगे ये तो छुट्टा काम करने वाली बाई है, मुझे तो फुल टाइम बाई चाहिए। तो आप जब हज़ार लोगों का नंबर होगा आपके पास तो वो लोग खुद ही आपको, उसमें से दस लोग तो बोलेंगे आपको कि मुझे चाहिए बाई, तो उनको आप उनके लिए आप बुलाओगे। आप ऐसे बुला के सिर्फ रखना समझदारी नहीं है, क्योंकि उसमें बहुत सारे झमेले झमेले ऐसे कि आपने उसको टिकट दे के बुलाया, जगह लिया वगैरह वगैरह, ठीक है। वो उस, उ, उ, उनका पति हो सकता है ना भी भेजे, ठीक है। आज कोई यंग औरत को क्यों भेजेगा।
सही बात,
दूसरी बात है, आपने बुला लिया, वो लोग ने सोचे हम तो आएंगे इनके पैसे पे और खुद ही कोई अच्छा जॉब ढूंढ लेंगे, या आपने किसी से मिला लिया वो चली गई तो टिकट भाड़ा बुलाने का वो सब नुकसान हो गया। तो बुला के रखना जो है, मतलब उसको ऐसा वो एक अलग सेगमेंट है कि मैं एक जगह ले लूँ, वहाँ पे उनको रखूँ, वो मेरे मैं उनको पगार दूँ, भले उनसे काम हो या नहीं हो, तो मैं पहले उनके लिए काम ढूंढूंगा।
सही बात,
तो वो मैटर में ऐसा होता है कि आ, उसको हाउस कीपिंग में आ जाता है। हाउस कीपिंग बड़े बंगलों में होता है, बड़ी कंपनियों में होता है, बिल्डिंगों में होता है। जैसे बिल्डिंग वाले क्या चाहते हैं, पूरी बिल्डिंग के अंदर झाड़ू पोता करे, तो उसमें ये बाई को आपको एक अच्छा सा यूनिफॉर्म पहना देना है, ठीक है। और वो पूरा दिन का काम है, सुबह से लेके सुबह में आठ बजे से लेके शाम के आठ बजे तक काम है, उसमें वो ब्रेक ले सकती है।
हाँ सही,
बिल्डिंग वाले उसको जगह देंगे, झाड़ू पोता झाड़ू पोता ही मारते जाओ, वो भी एक नहीं चार चार पाँच पाँच बाई रखते हो लोग।
सही बात,
कुछ अभी कंपनियां हैं, मैंने वहाँ पे देखा है, वहाँ पे झाड़ू के लिए अलग है, पोछे के लिए अलग है, बाथरूम साफ करने के लिए अलग है। अभी मैं शौक हो गया जान के, आपको पता है आ, मैं मैंने अपने मेरा बाथरूम बहुत ख़राब हो गया था, तो मैंने बहुत ऐड देखा, तो मैंने अर्बन कंपनी से बाथरूम डीप क्लीनिंग के लिए एक बुकिंग डाला। एक आदमी आया मेरे पास में। तो ये चीज़ अभी आपको भी जाननी है जो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपके साथ भी ऐसा हो सकता है कि <clears throat> मैंने उसको बुलाया तो एक बाथरूम की बुकिंग के लिए, वो काम अच्छे से कर रहा था, तो मैंने उसे बोला भैया एक काम करना, तू मेरा दूसरा बाथरूम भी साफ कर दे, मैं तेरे को कुछ ऊपर से दे दूंगा।
सही बात।
ये हमारी सबकी आदत है, ये ऐसे मैं ऐसा नहीं हूँ, हर कोई ऐसे ही करता है।
<laughs> आदत ही है, सही बात है। करता है, करते हैं,
तो हम ये एक्सपेक्ट क्या करते हैं कि अगर हमने अर्बन कंपनी में चार सौ रुपये का एक बाथरूम का पैसा भरा है तो वो दो सौ रुपये में मेरे लिए दूसरा बाथरूम कर दे, मतलब तकरीबन आधी कीमत है ना, क्योंकि अर्बन कंपनी कुछ कट करती है, कुछ ये होता है, तो ऐसा है।
कर देगा। सही बात, सही बात। हाँ,
तो मैंने उसे ये बोला, तो तुम्हें पता है उसने मुझे क्या बोला? उसने बोला कि मैं अर्बन कंपनी के लिए नहीं कर रहा हूँ काम, एक अलग कंपनी है, उसने उसे नौकरी पे रखा है, उधर उसके जैसे दस और लोग हैं, वो कंपनी अर्बन कंपनी में इन लोगों को रजिस्टर करती है और ये इनको काम देती है कि तुमको यहाँ जाना है, फिर वो वहां जाके काम करता है। अर्बन कंपनी से जो पैसे आते हैं ना वो उसको मिलते।
उसको हाँ।
आप समझ रहे? अब लोगों ने ऐसा भी काम शुरू किया। तो उसने बोला मेरे को तो वहां रिपोर्ट देनी है, तो मैं तो आपका अलग से काम नहीं कर सकता। तो ये भी एक चीज़ है। और अर्बन कंपनी के अंदर जो है वो जो लेबर को थोड़ा समझ है, थोड़ा पढ़ाई है, वो कर सकता है, हर कोई की बस की बात नहीं है वो करना। तो ये भी एक चीज़ है। तो सबसे पहले तो आप ये देखिए कि आप इसको किस तरीके से संभाल सकते हैं। अगर आप ये आप इसको एज अ सीनियर सिटीजन ये ना सोचे कि ये टाइम पास की चीज़ है, क्योंकि आपने अगर इसमें अच्छे से काम किया तो आप आपकी अभी सैलरी कितनी है अंदाज़ा?
मेरी सैलरी करीबन ये समझिए कि डेढ़ लाख रुपया महीने की है।
डेढ़ लाख रुपए महीने की है। आप उससे भी ज़्यादा कमा सकते हो अगर आपने ये काम को अच्छे से किया तो। मतलब आप सोचिए, कम से कम अगर आपने सौ मेड्स को नौकरी पे लगाया एक महीने में, कम से कम, मतलब ऑन एन एवरेज एक दिन में तीन, तो दस दिन में तीस, तो एक महीने में नब्बे हो गई। तो अगर आपने सौ मेड्स को काम पे लगाया, अगर आपको कमीशन समझो दो हज़ार मिलता है मेड से या उस सामने वाले से, मैं कम से कम बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग उसकी एक पगार भी लेते हैं, ठीक है।
सही सही।
तो अगर मैं नब्बे भी पकड़ूँ तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये होता है।
तो अच्छी रकम है, लेकिन डेफिनेटली वो कमाने आपको कुछ खर्च भी करने पड़ेंगे एडवर्टाइजिंग के। आप तीन लोगों को नौकरी पे अगर लगा रहे रोज का, तो आपको बीस लोगों से बात भी करनी है, तो आप अकेले वो नहीं कर पाओगे। आपको एक असिस्टेंट भी रखना पड़ेगा, एक टेलीकॉलर भी रखना पड़ेगा। ज़रूरी नहीं है कि आप एक ऑफिस लो, आप अपने घर से भी एक लैपटॉप लेके शुरू कर सकते हो।
सही।
तो इसमें है अपॉर्चुनिटीज़। तो ये तरीके से जाना ज़्यादा बेहतर है, ना कि बाहर से बुला के उनको रख के। वो भी करना है, लेकिन वो उन लोगों के लिए जो पहले इस फील्ड में अपना नाम बना लिए, तब वो करो। ऐसा है।
नहीं, बहुत अच्छा जानकारी दिया आपने। लेकिन इसमें यही है कि जैसे अभी हमारी एक बाई छोड़ गई थी, कहा कि मैं नहीं, मैं नेटिव प्लेस जा रही हूँ, मैं नहीं काम करूँगा।
हम्म।
तो अब दूसरा बाई मैनेज करने में हमको महीनों लग गए, मतलब हमको कोई मिली नहीं बाई वहाँ पे। दूसरी हमारी बिल्डिंग में जो बाइयाँ आती हैं उनसे पूछते रहे और करते रहे। तो अब आप जब बोल रहे हैं कि।